नमस्कार विध्यारतियों, मैं बियार सिंगोतिया, असिस्टेंट पोफेसर आप एकोनोमिक्स, गवर्मेंट कॉलिज सौंसर, निस्टिक छिनवाड़ा मैंने पिछली लेक्चर वीडियो में आपको बताया था कि टाइम सीरी एनलिसेस में हम हम 3-ह reproduction कर्म मेथड के द्वारा trend को किस तरह से find out करते हैं आज के लेक्चर वीडियो में हम जानेंगे कि semi average method के द्वारा टाइम सीरी एनलिसेस में trend को किस तरह से find out किया जाता है तो अब भी द्खार थी हूँ, हम semi average method को समझते हैं इस गिधी के अनुसाद सबसे पहले काल स्रेणी को दो भागों में विभाई किया जाता है तद पस्चाद प्रतेक आदे भाग के समंकों का समानतरमादि गयात किया जाता है और उस भाग के जो मद्धी का समय विंदू होता है जिसको मीडियन पॉइंट आप टाइम कहते हैं उसके सम्मुक उसको रखा जाता है या लिखा जाता है इसके बाद ग्याद किये गए दोनों माध्यों को रेखा चित्र पर काल सेनी की दोनों भागों के मद्ध विंदू के उपर अंकित कर दिया जाता है इस प्रकार इन दोनों माध्यों को मिलाने से जो रेखा बनती है या तैयार होती है उसे ही अर्ध मध्य विधी द्वारा निरिमित टेंड लाइन कहा जाता है विध्यार्थियों अर्ध मध्यक सब्द का अर्थ वी जान लेना जरूरी है विध्यार्थियों यहां पर अर्ध मध्यक सब्द का अर्थ है कि स्रेणी के दोनों भाग पहले वाला भाग जिसको पूरवार्थ कहा जाता है एवं दूसरे वाला भाग जिसको उत्रार्थ कहा जाता है इन दोनों भाग के मूल्यों का समानतर माध्य से है अब हम एक example के द्वारा यह सीखेंगे कि अर्ध मद्यक विधी द्वारा trend value को किस तरह से find out किया जाता है इस example में दो variables दिये हुए हमको पहला variables दिया हमको year दूसरा values दिया हुए हमको export इन दोनो variables से हमको trend value find करना है और वह भी semi average method से हमको trend value find करना है इस screen को देखिए आप इसमें दो variables year और export यह हमको सवाल में ही दिया हुआ था year हमको 1950 से 1964 तक दिये हुए है और इनके export value दी हुई है जो की हमको कडोर रुपे में दी हुई है तो सबसे पहले हमको जो वर्स दिये हुए है 1950 से 1974 और उनकी जो export value दी हुई है इसको हमको इस पूरी data series को दो बरावर भागों में divide करना होगा यहां पर आप देखिए 28.2 यह इसका total आया इसमें चुकिए 7 वर्स का जोड किया हमने इसलिए 7 का हमने इसमें divide कर दिया तो हमको जो mean मिला जो average मिला वो है 12.6 इसी तरह से 1958 से 1964 तक यह भी 7 वर्स है इनके export value को हमने जोडा वह आया 126.2 इसमें हम 7 से इसको divide कर देंगे तो हमें इसका answer मिलेगा 18.6 यही average है यही कहला आएगा क्या mean इस तरह से इसमें हमने देखा कि स्रेणी को हमने दो बरावर भागों भ्युहाईत किया उपर वाला भाग पहला भाग जिसका average कितना आया 12.6 और second वाला भाग जिसका average आया 18.6 अब हम इन दोनों average 12.6 और 18.6 इन दोनों average को रेखा चित्र में प्रदर्सीत करेंगे तो आईए अगले स्क्रीन में देखते हम यह हमारा डायग्राम है हमने यह को 1950 से लेके 1964 तक इसको हमने ox axis में दर्साया है और जो export value है जो की करोड़ रुपे में दी हुई है उसको हमने by value में sorry by axis में दर्साया है अब यहां पर हम यह देखें कि time series के जो original data हमको दिये हुए है जो की export value है उसको हमने यहां पर यह full वाली जो line है कर्व है इससे इसको हमने दर्साया है यह original value वाली line है अब हमने जो average निकाले थे पहला average पहले भाग का average 12.6 और दूसरा भाग का average जो आया है 18.6 इसको हमने average of the first part यह आप देख रहा है तीर का निसान यह वाला और दूसरा वाला average जो आया है यह वाला तीर का निसान देखिए आप यहां पर है इसको हमने average of the second part कहा है यह हमको इस तरह से दो average को हमने यहां पर semi average method के द्वारा find out की गई trend line कहा जाता है आये विध्यार्थियों एक और देखिए कि हमको सवाल कहा गया है कि निम्न समंकों से अर्ध माध्य रीती द्वारा दीर कालिन प्रवत्ती ग्याद कीजिए और और साथ ही क्या करना है उनीस सो निन्हानवी की विक्री का अनुमान भी हमको इसमें लगाना है तो यहां पर हमको trend value भी find करनी है और उनीस सो निन्हानवी की जो cell है उसको भी हमको estimate करना है अब आप इस सवाल में ध्यान से देखिए इस question में जो year दिये हुए है वह साथ year दिये हुए है अब इन 7 years को हम आधा आधा कैसे divide करें अब हमारे सामने यह problem है तो इसको हम इस तरह से solve करेंगे आप इस screen को देखिए पहले कॉलम में years है दूसरे कॉलम में cells दी हुई है और तीसरे कॉलम में हमने semi total किया हुआ है तो जो years हमको 7 years दिये हुए है इन years को हमने क्या किया पहले तीन years 1992, 1993, 1994 इन तीन years के जो cell है 21, 25, 23 इन तीनों value को हमने जोड़ा तो यह semi total हमारे कितना आया 69 इसी तरह से हमने 1996, 1997, 1998 यह तीन years और लिये और इनकी cell value है 37, 32, 36 इन तीन value को जोड़ा इसका semi total आया 105 यहां पर देखिए विध्यार्थियों हमने 1995 years की जो cell value है कितनी 30 इसको हमने ignore कर दिया है क्योंकि यह year जो है 1995 जो year है यह series के बीचों बीच में है ना तो वह है series की पहले वाले भाग में सामिल हो सकता है और ना ही दूसरे वाले भाग में सामिल हो सकता है इसलिए हमने इसको छोड़ दिया है ignore कर दिया है और cable series के ऊपर के तीन वर्सों के cells को जोड़ा है और नीचे के तीन वर्स के cells को जोड़ा है इस तरह से हमने semi totals को निकाल दिया है तो स्रेणी का जो पहला भाग है उसका semi total कितना आया है 69 दूसरे का 105 अब आप ये semi average वाला column में देखिए हमको semi average total मिला था 69 ये 69 है इस 69 को हमने 3 से divide किया 3 से इसलिए हमने divide किया क्योंकि ये है semi average total जो आया है वह है तीन वर्सों के cells का योग है इसलिए हमने 3 का इसमें divide किया है तो हमें semi average मिल गया कितना 23 इसी तरह से हम second part स्रेणी का जो second part है उसका semi total आया है 105 इसमें हम भाग देंगे 3 का तो हमें semi average मिल जाएगा कितना 35 विध्यार्थियों इस तरह से हमने ये last वाला कॉलम देखिया आप हमने इस तरह से स्रेणी को दो बरावर भागों में विध्याजित करके पहले वाला भाग का semi average 23 फाइंड आउट किया और second वाले भाग का 35 semi average फाइंड आउट किया जिसको हमने 1993 येर्ज के सामने लिखा है और दूसरे वाले भाग का semi average हमने 35 फाइंड आउट किया है जिसको हमने 1997 येर्ज के सामने लिखा है अब इन दोनों semi average 23 और 35 इन दोनों को हम एक रेखा चित्र में प्रदरसीत करेंगे और trend value को find out करेंगे इस रेखा चित्र को देखिए विध्यार्थियों आप लोग इस रेखा चित्र में यर्ज को हमने o axis पर और sales को हमने o by axis पर दर्साया है यहां पर यह जो fulfill वाली line है यह वाला वक्र यह उस value से हमने इसको बनाया है जो हमको सवाल में original value दी हुई है यह वाली इस से हमने इसको बनाया है अब हमने जो दो semi average निकाला है 23 जो कि किस वर्स के सामने है 19 93 के सामने और 35 semi average है किसके सामने 1997 के सामने इसके सामने हम इसको दर्साया यह 93 हुआ इस 93 के ऊपर हमको 23 को दर्साना है तो यह आएगा यहां पर यह याने 24 के नीचे वारी line पर और अगला जो semi average है 35 इसको हमको दिखाना है कहां 1997 पर तो 1997 यह है इसके ऊपर आप देखिए 35 35 याने यह 36 की जो line है उससे थोड़ा सा नीचे आएगा यहां पर इन दोनों बिंद्यों को मिलाते हुए हमने एक डॉट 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 वाली line खीचा है यही semi average method के द्वारा खीची गई trend line कहलाती है सवाल में हमको trend value find out करने के साथ ही वर्स 1999 की अनुमानित विक्री का भी अनुमान लगाने को कहा गया है तो इसके लिए हमने जो trend line find out किया है इसको by t तक आगे बढ़ाएंगे यहां से ऐसा खीचेंगे और यह by t तक आगे बढ़ाएंगे अब इस by t से नीजे की ओर बर्स 1999 तक यह आप देख रहेंगे 1999 तक एक लंब डालेंगे अब हमको by t point यहां पर मिला अब इस by t point से by h तक एक लाइन हम खीचेंगे यह लाइन यह जो आ रही है 40 के उपर आ रही है यहां पर जो 40 के उपर वाला जो बिंदू है वहां पर sell जो है अनुमानित की जाएगी विध्यार्चियों हम 1999 की जो sell है उसको गड़िती विधी के द्वारा भी अनुमानित कर सकते हैं यहां टेंड वेल्यू को हम mathematical method से भी निकाल सकते हैं यहां पर आप देखिए सबसे पहले हमको इसके लिए annual change निकालना पड़ेगा एनुमल चेंज निकालने के लिए 1997 का जो semi average है वो कितना है 35 1993 का semi average है 23 इस तरह से 35 minus 23 equal to कितना हुआ 12 याने यह 12 जो आया semi average का difference आया इसी तरह से 1997 और 1993 इन दोनों बर्स के बीच में गेप कितना है 4 बर्स का तो 12 divided by 4 equal to 3 याने यह हमको 3 जो मिला यह annual change मिला है हमको अब इस सवाल में हमने 1997 की semi average value 35 निकाला है जिसको हमने given दिखा है और 1998 की trend value कैसे निकालेंगे हम 1997 की हमको semi average दिया हुआ है 35 प्लस annual change कितने का है 3 का है तो 3 उसमें जोड देंगे इस तरह से हमको 1998 की trend value 38 प्राप्थ होगी इसी तरह से 1999 की हम निकाल सकते हैं trend value 1999 की trend value निकालने के लिए जो 1998 की trend value है 38 इसमें प्लस करेंगे 3 equal to हो जाएगा 21 इस तरह से 1999 की जो अनुमानित बिक्री होगी वह 41 होगी यह हमने गडिती विधीत से trend value find out किया है इसी को हमने इस रेखा चित्र में भी find out किया था वह भी 41 आ रहाई थी 40 के उपर लाई ने इसका मतलब है कि यह 41 है धन्यवाद विध्यार्थियों आज के lecture वीडियो में आपने यह सीखा कि किस तरह से semi average method से हम trend value को find out कर सकते हैं आसा है कि आपको यह lecture वीडियो पसंद आया होगा जो भी इसमें आपको समझ में नहीं आया हो तो वह मुझे comments करके नीचे पूछ सकते हैं धन्यवाद